हालो दोस्तों आज किस नई वडियो में आपका पहुत पुश्वागत है दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो है टीचिटी पीचिटी कला क्वेस्चन और एंस्वर इसका ये पहला भागा यानी पार्ट वान है और यहां पर मैंने 20 महत्यपूर क्वेस्चन को लिया है जो वि यह पहला क्वेशन देख लेते हैं तो फहला क्वेश्चन है घास का डेर चित्रित करने वाले क्लका रखया नाम है तो आपके चार आज जो है आपशन दिये गये है पहला है मोने दुसरा है देगा और त्सराさ ये जान और इसके बाद है पिकाशो और इसका जो सही जवाब है वो है answer A यानि की मोने तो मोने के बारे में कुछ चीज़े जान लेते हैं दोस्तों मोने जो है प्रभाववाद का कलकार है और इसे ही प्रभावावाद का वास्तविक जनक माना गया है और इसका एक प्रसिद्दचित् सुरियोदय का प्रभाव नेक्स्ट कुर्चन देख लेता हूं और नेक्स्ट कुर्चन है दा परसिसेंस आफ मेमोरी किसकी पर सिद्धा पेंटिंग है आपके अप्षन चार यहां पर दिये गए हैं कंडास की सलवाडोल डॉली मार्क इंसर्ट या फिर जैक्सन पोलक तो इन चारों में से जो सही जवाब है वो है आपका सलवाडोल डॉली और इसके बारे मैं जान लेते हैं इसे यह जो है अती यथार्थवाद का चित्रकार है और दोस्तों यह जो है अथी यथार्थवाद का जनक भी माना जाता है नेक्स्ट जो क्वेशन है वो है ब्लू राइडर चित्र किस कलकार का है आपके जो ऑप्शन है वो है मार्क एंसर्ट कंडास की हैमिल नोल या कुकोस का और जो इसका सही जवाब है वो है कंडास की और ब्लू राइडर य जो है इसका परशिद्दच चित्र है और यह दोस्तों यह अभी वेंजनावाद का कलकार है नेक्स्ट जो क्वेशचन है वो देख लेते हैं उत्किरंकार या किसके द्वारा संपाधित होता है आके जो option है बास्टुकार द्वारा या मुर्तिकार या संगीत कार या चित्रकार और जो इसका सई अन्सवर है मुर्तिकार द्वारा नेक्स्ट देख लेते हैं यहां पर ग्वास रंगों की प्रकृति कैसी होती है आपके जो अप्षन है पारदर्शिय होती है अल्प पारदर्शिय होती है और या फिर जो है इन में से कोई नहीं और जो सही जवाब है वो है आपका बी यानि की अपार दर्शिय एक प्रसित पेंटिंग है दबात दबात पेंटिंग किसने चित्रित किया है आपके जो आप्षन है यहां पे माने वान गॉग डेवीड या फिर पॉल से जान और जो साइन्स वर है वो पॉल से जान है और उत्तर प्रभावाद का जनक माना जाता है और साथी इसे आधुनिक कलासली का जन्मदाता भी कहा जाता है तो नेक्स्ट जो क्वेशन है क्वेशन नमबर सेवन देख लेते हैं विकास पट्टचार नेकिस वाद में चित्रन कार किया है तो घनवाद में अभी चेरें चाथार्टवाद में या फिर इन्यमीं से कोई नहीं तो इसका जो सवह जवाब है वहैँ आति अधार्थवाद यानी किसी और विकास पटचार आति यह थार्थवाद की सानटो के लिए उस फाइले चित्रण के लिए प्रचद दहतahl को और सिरिंख्ला है जो काभी इनकी परसेद्य स्रिंखला है नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं प्रतम धातु जो निर्मित नर्तकी की मुर्ती कहां से प्राप्थ हुई है आपके आपसन है बेलारी मोहन जोद्रो अडपा यह रायगड से और आपका जो सही अंस्वर है वो है मोहन जोद्रो से प्राप्थ हुई है जो प्रतम धातु निर्मित नर्तकी की मुर्ती है फिराल यह जो राश्टी शंग्रा नुए दिल्ली में है संगरहिट है नेक्स्ट जो क्वेस्टन है प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रूप यानि की पैग का वो कौन सा कलकार है जो इसा मसी पर बनाये गए चित्रों के लिए परसिद्ध है आपके आरा सूजा रजा या बाकरे तो यहां पर जो आपका एंसर होगा वो है भी सूजा है और सूजा जो है इसा मसी पर चित्रों जो है इन्होंने बनाये हैं और आपको बता दें कि पैक की जो स्थापना है उननीस हो साथ आलीज में हुई थी और इन्हें ही संस्थापक की रूप में यानिकि सूजा को ही संस्थापक की रूप में जाना जाता है नेक्स्ट जो क्वेशन है इ और इसमें से जो सही एंस वर रहा है वो है B यानि की रजा और इनको एक फ्रांसिसी बड़ा पुरस्कार मिला था जिससे ये पेरिस में जाके बस गया थे ये नेक्स्ट जो क्वेशन है ग्यार नंबर गयार वह देख ली ते हैं और जो क्योंगतर हैं कि लिए महसा सब्सकीन अ मनने हो स्थापना होई थी इसलिए मैं पूर है या फिर प्रतिम प्रतम कला परदर्शनी आयोजित की गई या फिर भारत में समकाली चापा चित्र का आगमन हुगा या फिर इस डेट को कला दिवस माना शुरू किया गया और चुकि यह दोस्तों बता दूं कि ये यूजी सी निट का क्वेशन है मैंने इसको शामिन किया है और इसका जो सही अंस्वर है वो है एंस्वर सी यानी की भारत में समकाली चापा चित्र का आगमन हुगा था और लगभग ये 2015 के आसपास 2015 में ही पूछा गया था ये क्वेशन आया था यूजी सी निट का नेक्स्ट देख लेते हैं तेरे नंबर कोशन है क्रिशा रेड़ी कहां से संबंदित है दिल्ली से मुंबई चिन्नाई हैधराबाद और आपके जो सही अंस्वर है आपका यहां पर डी है है रवाद और इनके बारे में बता दें कि कि इस रेड़ी जो है एक भारती प्रिंट मेकर थे मुर्थिकार थ हुई थी 22 अगस्त 2018 को और जन्म जो है 15 जुलाई 19 से 25 को हुआ था तो हाली में कि जो है डेथ हुई थी नेक्स्ट जो क्वेशन है प्रियाग जा चिल्डर किसके लिए जाने जाते हैं और मुर्तिकला है ऑप्शन ए में और दुसरा है चित्रकारी तीसरा है छापा के लिए और प्रियाग जा जो है भारती समकालीन चित्रकार है जो की छापा चित्रण के लिए जाने जाते हैं नेक्स्ट जो है क्वेशन 15 नमबर देख लेते हैं गुप्तकालीन देवगर का मंदीर किसे समयरपित है आपके आप्शन है सीव को विश्डू या दुरुगा या बुद्ध यहां पर थासा मिष्ट हो गया तो यह बुद्ध है तो आपके जो इसमें से जो सही अंसर है वो है विश्डू को समरपित है गुप्तकालीन देवगर का मंदिर और यह कहां पर है यह मंदिर जो है उत्तर प्रदिश के ललितफूर जिले में है और नेक्स्ट जो कर्वशन है नंदलाल बोस का जो चित्र दान्डी यात्रा किस मयं में बना है लिनो कट माद़य में बना है या फिर फिर मूट कट यह सिल्क स्क्री माद़य में यह फिर कोई नहीं इसे तो जो आपका सही जवाब है वो थैट लिनो कट और चलिए फिर next question देख लेते हैं यहां पर group 1890 की अस्थापना यहां पर किस ने की थी आपके जो चौर अप्शन है वो है प्रदोस दास गुपता ने की थी या जे स्वामी नातन ने या धनराज भगत ने या इन में से किसी ने भी नहीं की थी तो जो सही अंस्वर है वो है जे स्वामी नातन ने की दी यानि की बी जो सही है और इसकी जो स्थापना है group 1890 की 1963 में हुई दी दिल्ली में और एक और जो question है इन में से प्रसिद्ध कला समिच्छ कौन है और आपके आपसान है एस रमन गेरीश करनाड आरके नरायन या फिर इन में से कोई नहीं तो आपके जो सही अं ने में थे और प्रसिद्ध कला समिच्छ के एस रमन और अनिस्वा जो नंबर है वो है आपका सेलोज मुखरची की कलाब किस प्रकार की है आपके जो option है यह यहाप आकार वादी है या फिर रंगवाधी है या पर रभावाधी है या फिर घणवाधी है तो इसका जो सही ज चितरकार थें तो लास्ट जो दोस्तों क्वेस्टन यह हाली में हुआ है इसलिए मैं इसको सामिल कर लिया है अबी यह पूछा नहीं गया है किसी भी एक्जाम में तो अभी जो है 37 गुज्राल का हाली में परसिद्ध्रकार 37 तेस गुराल को निधन हो गया है वो किस डेट को हुआ है आपके सा ऑप्शन है 19 से मार्च 2020 को या 20 मार्च 2020 को या फिर 22 मार्च या फिर 26 मार्च 2020 को और इसका एंस्वर आपको कमेंड बॉक्स में बताना है और अभी फिलाल मैंने अपने फेस्बुक पेज पे इनके बारे में मैंने डिटेल में पोस्ट किया है जब ये इनकी डेथ हुई थी तो जो मेरे पेज को फॉलो करते हैं वो इसका जानते होंगे और अभी तक जो है आपने हमारा फेस्बुक पेज लाइक नहीं किया है तो कर लिजिएगा ठीक है तो इसका एंस्वर जो है आपको आपको जो है आपको कमेंड बॉक्स में बताना है क सब्सक्राइब का जो निधन है वो किस डेट को हुआ था तो कमेंट बॉक्स में बताइए और तो बस यह बीस क्वेश्चन टोटल हो चुके हैं और नेक्स्ट जो पार्ट आएगा पार्ट टू वह भी इसी से ही रिलेटेट होगा इसी टॉपिक से ही तो बस आज के वीडियो जो चीजें आती हैं चित्रकलाज सबंधित मैं वहां पर पोस्ट करता हूं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया है मैंने आप वहां से भी जूड़ सकते हैं इस्टग्राम पर भी जूड़ सकते हैं तो बस आज किस वीडियो में इतना ही था तो देखने के लिए आपक दानेवाद